Hello and welcome to TV KA PATAKA. Oh well दोस्तों, टीवी से Bollywood में अपनी पहचान बनाने वाली एक्ट्रेस radhika madan इन दिनों अपनी फिल्म कुत्ते को लेकर सुर्खियों में है। हाल ही में radhika ने फिल्म कुत्ते के प्रमोशन के दौरान टीवी इंडस्ट्री को लेकर एक बड़ा बयान दिया था, जिसके बाद उन्हें काफ़ी ट्रोलिंग का सामना करना पड़ रहा है। वेल, आपको बता दें कि radhika madan से पहले सायंतनी घोष ने उन्हें खरी खोटी सुनाई थी। उन्होंने कहा था कि जहां से वह सीख कर गई हैं, आज उसी को भला बुरा कह रही हैं, जो कि बहुत ही दुख की बात है। वहीं अब प्रोड्यूसर ekta kapoor ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है, यानी कि अपना रिएक्शन रखा है। वेल, radhika के इन कमेंट्स के ऊपर एक्ट्रेस ने इस बात को काफ़ी ज़्यादा शर्मनाक बताया है। जी हाँ, ekta kapoor ने साफ तौर से बुरे तरीके से लताड़ा है और किसी को नहीं बल्कि radhika madan को कि आखिर तुमने जहां से सब कुछ सीखा, तुमने आज उसी को ही इतना गलत कैसे बता दिया। वेल, दोस्तों, ekta kapoor ने एक पोस्ट किया था और उसी दौरान कई सुपरहिट सीरियल्स को प्रोड्यूस कर चुकी ekta kapoor ने radhika के बयान को शर्मनाक बताते हुए सायंतनी घोष की तारीफ की है। Ekta ने सायंतनी के इंटरव्यू का क्लिप अपनी इंस्टा स्टोरी पर शेयर करते हुए लिखा, Sad and shameful, actors have no respect for their roots, kudos at Sayantani Ghosh. दोस्तों, सायंतनी का ये वो इंटरव्यू है जिसमें वो ये बता रही है कि कितनी बुरी बात है कि आज हमारी इंडस्ट्री की ही एक्ट्रेस और कोई नहीं radhika madan, जहां से उन्होंने सब कुछ सीखा, जिन्होंने उन्हें Bollywood में अपनी पहचान बनाने के लिए उनके हुनर को सबसे पहले पहचाना था, आज वही इतने बुरे तरीके से टीवी इंडस्ट्री को देखती हैं। और उनके इसी क्लिप को ekta kapoor ने शेयर किया और लिखा, सैड एंड शेमफुल, कि कितनी बुरी बात है कि आज आप Bollywood की एक्ट्रेस बन गई हैं तो आपने टीवी इंडस्ट्री की इस तरह से इंसल्ट कर दी। आप लोग क्या कहेंगे? हमें अपने व्यूज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक।